दोस्तों, स्वागत है आपका target ssc 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे Static gk series का टॉपिक नंबर 25। हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट आपके लिए होगा। Static gk की अगर बात करें तो 15 टू 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं हर वीडियो में ये बोलता हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट रोल आपका रखता है जी Static gk आपका। तो कहीं ना कहीं कोशिश करना अच्छे से करने की, हर एक वीडियो को इंपॉर्टेंट समझने की। और एक और चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि कोशिश करना एक अलग से नोटबुक बनाने की Static gk की, ताकि रिवीजन करने में आसानी हो। और एग्जाम से पहले टारगेट होना चाहिए एक Static gk का 2 या 3 बार रिवीजन करने का, ताकि 15 टू 20 क्वेश्चन आपका कवर करे Static gk. तो आज का टॉपिक नंबर 25 हमारा रहेगा, इंपॉर्टेंट है, भारत की प्रमुख जनजातियाँ। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो Ssc steno 2020 या फिर और किसी एग्जाम की। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक नंबर आज का 25। टॉपिक थोड़ा हो सकता है बोरिंग आपको लगे, तो इस टॉपिक को कैसे आप कर सकते हो, एक साथ लर्न मत करना सभी स्टेट के। टारगेट, अ, 2 या 3 पार्ट में इसे कंप्लीट करना इस टॉपिक को। यानी जैसे फर्स्ट डे आपने 5 टॉपिक के जनजाति याद करें, उसके अगले दिन 5 और टॉपिक के, 5 और स्टेट के जनजाति याद करना। ऐसे ही स्टेट को डिवाइड करके आपको याद कर सकते हो इस टॉपिक को, क्योंकि एक साथ करोगे तो कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न रहता है, बोरिंग टॉपिक है। तो इसलिए, अ, 2 या 3 पार्ट में इस टॉपिक को करना अच्छे से, क्योंकि हर, अ, जनजाति काफ़ी पूछी जाती है एग्जाम में, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गुजरात की। अगर जनजाति, गुजरात में कौन-कौन सी जनजातियां हैं, तो भील वहाँ पे होती है, बंजारा होती है, कोली होती है, पटेलिया होता है, डाफर और टोड़िया जनजाति। ये जनजातियां हैं जो गुजरात में पाई जाती हैं, गुजरात में ही रहती हैं। बात करते हैं सेकंड आपका हिमाचल प्रदेश में कौन-कौन सी जनजातियां रहती हैं, तो गड्डी या गुड्डी करके आता है, कनोरा आता है और लाहौली, ये जनजातियां आपकी रहती है कहाँ पे, हिमाचल प्रदेश। थर्ड स्टेट की बात करें तो जम्मू कश्मीर स्टेट नहीं है, वो चीज़ आप बोल सकते हो, आ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जनजाति पूछता है जम्मू कश्मीर में कौन-कौन सी जनजाति रहती है, तो बकरवाल हो गया, गुज्जर हो गया, गद्दी हो गया और लद्दाखी, यहाँ पे ये जनजातियाँ जम्मू कश्मीर वाले एरिया में रहती हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका रहेगा केरल। केरल में कौन-कौन सी जनजातियाँ रहती हैं, तो कादर आपका रहेगा, उराली रहेगा, मोपली है, आ, मोपला आपका जनजाति है, इरुला हो गया, पनियाल हो गया, पनियान, ये जनजातियाँ आपकी रहती है केरल में। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में का, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जनजातियाँ हैं और मध्य प्रदेश में ही सबसे अधिक जनजातियाँ आप बोल सकते हो कि वहाँ पे रहती हैं। ठीक है, इसके अलावा मिजोरम एक ऐसा स्टेट जहाँ पे 94% जनजातियाँ रहती हैं। ठीक है, बाकी अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो सबसे ज़्यादा जनजातियाँ जो है मध्य प्रदेश में रहती हैं। और ये कौन-कौन सी जनजातियाँ हैं मध्य प्रदेश की, वो चीज़ हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो मध्य प्रदेश में जनजाति आपका है एक भील जनजाति है, दूसरी लंबादी जनजाति है, बंजारा है, गोंड है, अबुज मारिया जनजाति है, मुरिया हो गया, भीषण, भीषण हॉर्न जनजाति है, और यहाँ पे एक और जनजाति यहाँ पे गोंड खेरवाल, ठीक है, गोंड खेरवाल जनजाति है दूसरा, और अशुर हो गई, वैगा हो गया, कोल हो गया और मुंडा, ये जनजातियाँ जो आपकी मध्य प्रदेश में रहती हैं। अगला है महाराष्ट्र की अगर बात करें तो महाराष्ट्र में आपका बाल बारली जनजाति है, बंजारा हो गया, कोली हो गया, चितपावन हो गया, गोंड हो गया और अम्बुफाम मारिया, इसका अम्बुफा मारिया, ये जनजातियाँ आपकी रहती हैं कहाँ पे, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट आपका स्टेट है मणिपुर। मणिपुर में आपकी कोटी रहती है, जनजा कोकी जनजाति, मैटी या फिर मैठी आप बोलो, नागा बोलो या फिर अंगामी, ये जनजातियाँ आपकी रहती है मणिपुर में। मेघालय में कौन कौन सी जनजातियाँ रहती है, गारो, खासी, जैंतिया और मिकिर, ये जनजातियाँ आपकी रहती है कहाँ पे, मेघालय में। अगर बात करते हैं मिजोरम में तो मिजोरम में आपका लाखर जनजाति रहती है, पावो रहती है, मिजो रहती है, चकमा रहती है, इसके अलावा लुशाई और कुकी जनजाति, ये आपकी जनजातियाँ हैं जो मिजोरम में रहती हैं। नेक्स्ट है नागालैंड में, तो नागालैंड में कौन कौन सी जनजातियाँ रहती हैं, नागालैंड में नागा हो गया, नबुई नागा हो गया, अंगामी हो गया, अंगामी और मिकिर, ये जनजातियाँ आपकी नागालैंड में रहती हैं। ओडिशा की अगर बात करें तो ओडिशा में भी ज़्यादा जनजातियाँ हैं काफ़ी। जुआंग आप बोलो, ये जनजाति वहाँ पे रहती है। खरिया हो गया, भुइया हो गया, संथाल हो गया, हो हो गया, कोल हो गया, औराव हो गया, चेंच चेंचू हो गया, गोंड हो गया और एक और जनजाति है सौंड करके, सौंड जनजाति भी आपकी कहाँ रहती है, ओडिशा में। ना अगला स्टेट आपका राजस्थान है। राजस्थान की बात करें तो मीणा जनजाति वहाँ पे रहती है, सहरिया हो गया, शांशी हो गया, गरासिया हो गया, भील हो गया, बंजारा हो गया और कोली जनजाति, ये रहती है राजस्थान में। नेक्स्ट सिक्किम में, तो सिक्किम में लेपचा जनजाति जो इंपॉर्टेंट है। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में वडगा हो गया, टोटकोटा हो गया, कोटा हो गया या फिर टोडा हो गया। टोडो जनजाति जो है वहाँ की नीलगिरी की ये मूल जनजाति आप बोल सकते हो उसे। त्रिपुरा की अगर बात करें तो रियांग करके देगा या फिर त्रिपुरी, ठीक है, तो रियांग जनजाति याद रखना त्रिपुरा की यहाँ पे राइट हो जाएगा। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में कौन कौन सी जनजातियाँ रहती हैं, थारू हो गया, कोई हो गया, मारा हो गया, नीति हो गया, भोटिया हो गया, जो गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र में आप बोल सकते हो भोटिया भोटिया। पश्चिम बंगाल की बात करें तो लोघा हो गया, भूमिज हो गया, संथाल हो गया, लेप्चा हो गया। असम की अगर बात करें तो असम में जो जनजाति है राभा बोल सकते हो, राभा जनजाति असम में, दिमारा हो गया, कोछारी वोडो हो गया, अबोर हो गया, आवो हो गया, मिकिर जनजाति हो गया, नागा हो गया और उसके बाद लुसाई, ठीक है, लुसाई जनजाति जो है लुसाई, ये लास्ट में जो जनजाति का नाम है जो आपके असम है वो है लुसाई, ठीक है, लुसाई जनजाति भी आप याद करना, महाराष्ट्र सॉरी असम में ये रहती है, ठीक है। तो ये असम की जनजातियाँ थी जो इम्पोर्टेंट थी। बात करते हैं नेक्स्ट आपका आंध्र प्रदेश में, तो आंध्र प्रदेश में आपकी जो जनजातियाँ रहती है, एक होता है चेंसुस जनजाति होगी, कौडस जनजाति होगी, सावरा हो गया या सवारा करके कहीं पे देता है, गदवा हो गया और गोंड जनजाति। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे भी काफ़ी जनजातियाँ आपकी हैं, मोम्पा मोम्पा हो गया, डबला हो गया, सुलुंग हो गया जनजाति, मिसमी हो गया, मिंगयोंग हो गया और मिरिगेलोंग हो गया, अपतनी जनजाति है और एक और जनजाति यहाँ पे लास्ट में मेजी जनजाति, ठीक है, मेजी जनजाति भी आपकी अरुणाचल प्रदेश की है।
बात करते हैं झारखंड की, तो झारखंड की कौन कौन सी जनजातियाँ यहाँ पे हैं? संथाल हो गई झारखंड की जनजाति, मुंडा हो गया, हो हो गया, ओरांव हो गया, बिरहोर हो गया, कोरबा है, असुर है, भुइया है और गोंड जनजाति भी आपकी कहाँ की है? झारखंड की। इसके अलावा दो और जनजाति आप झारखंड की यहाँ पे नोट कर लेना। दो, एक है सोरिया, सोरिया जनजाति ये भी आपका झारखंड की है, और एक और जनजाति आपकी भूमिज, ठीक है, भूमिज जनजाति भी आपकी झारखंड की है। तो ये इंपॉर्टेंट जनजातियाँ थी। इसके अलावा दो और स्टेट रह गई, लक्षद्वीप और लक्षद्वीप की जनजाति यहाँ पे रह गई है, तो लक्षद्वीप की नोट कर लेना, ठीक है। तो क्लियर यहाँ पे लक्षद्वीप की एक ही जनजाति इंपॉर्टेंट है जो वाशकी आप नोट कर लेना। और अगला आपका है अंडमान निकोबार की जनजाति, ठीक है। अंडमान निकोबार में कौन कौन सी जनजातियाँ हैं, तो अंडमान निकोबार की जनजातियाँ नोट कर लेना। एक है ओंजे जनजाति है जो अंडमान निकोबार में, जारवा जनजाति है, ठीक है, जारवा हो गई। नेक्स्ट है जनजाति वहाँ की जरना है जो अंडमान निकोबार में, जरना के अलावा सेंटलीज है, ठीक है, ये भी अंडमान निकोबार में ही आपकी है, सेंटलीज है। और बाकी एक वहीं के नाम के हिसाब से अंडमानी जनजाति है जो कि वहीं की है, ठीक है, और निकोबारी है। तो अंडमानी निकोबारी तो नहीं आएगा क्योंकि इजी है, पता चल जाएगा। तो ये जनजातियाँ हैं दो, आ, नोट कर लेना। लक्षद्वीप की वाशी हो गई और अंडमान की ओंजे याद कर लेना, जारवा याद कर लेना, जरना हो गया और सेंटलीज हो गई, ये चार इंपॉर्टेंट थी। तो ये आपकी लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार की जनजातियाँ थी। अब हम बात करते हैं Static gk की। अगर बात करें तो टारगेट हमारा है 45 प्लस टॉपिक करने का, यानी Static gk में जितने भी टॉपिक आते हैं हर एक टॉपिक होगा। कोशिश करूंगा इसी मंथ में कंप्लीट कराने की, ताकि नेक्स्ट मंथ से आपका रिवीजन हो जाए स्टार्ट और हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन स्टार्ट कर दें Static gk के, ठीक है। तो Static gk का यहाँ पे हर एक वीडियो को इंपॉर्टेंट लेते हुए चलना और बाकी इसी तरह सपोर्ट करते हुए चलना। और Static gk को इम्पोर्टेंट मानते हुए Static gk के अलावा मैं कोशिश करूंगा Static gk जल्दी से ख़त्म कर दें और उसके बाद ल्यूसेंट की सीरीज़, ल्यूसेंट जीके सीरीज़ को स्टार्ट करने की। वहाँ पे टॉपिक वाइज हमारा चलेगा, जैसे हिस्ट्री चलेगा तो हिस्ट्री में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में जो आते हैं वही क्वेश्चन करेंगे। ज्योग्राफी करेंगे तो ज्योग्राफी में जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा साइंस हो गया आपका, कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, सभी टॉपिक को धीरे धीरे हम कवर करते हुए चलेंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ सपोर्ट आपका हर एक वीडियो में होना चाहिए, ठीक है। बाकी मिलते हैं टॉपिक नंबर 26 में Static gk series का। ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए हर एक वीडियो में बोलता हूँ। वैकेंसी अच्छी है, ग्रेड डी आपका 100 प्लस हो सकती है, वह टेंटेटिव है तो बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होती है। ग्रेड सी में 800 प्लस हो सकती है, ठीक है, टेंटेटिव है तो बढ़ने के चांसेस अच्छा है। ग्रेड सी, ठीक है, तो सी में 100 प्लस और डी वाले में आपका 800 प्लस यहाँ पे वैकेंसी। तो बहुत अच्छा मौका है जिसका भी Ssc steno 2020 का एग्जाम है। हर एक वीडियो को इंपॉर्टेंट लेते हुए चलना, चाहे वो इंग्लिश की हो, जीके की हो या फिर रीजनिंग की हो। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए कोई क्वेश्चन होता है तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर टेलीग्राम पे। कोई भी नया हो तो TELEGRAM GROUP को ज़रूर ज्वाइन करना।
टेलीग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ऐड हो सकते हो। बाकी धन्यवाद, ऑल द बेस्ट, शुक्रिया, बाय बाय।